राधे के श्रेमादों, आप सभी बात करेंगे स्रदफूर्णिमादों, क करतिक मास प्रारमब हो जाता है स्रदफूर्णिमा बहुती अच्छी पूर्णिमा मानीी जाती है भूभी शुप्स फल देने वाली होती है सुख शम्रद ही देने वाली होती है सरत पौण्णी मा के दिनमा लक्षमी का और स्रीय हरीविष्ण भगवान का पूझन क्या जाता है सरत पौण्णी मा के दिन अमरत वरसा होती है रात में चांद सोले कलाव से परिपून होकर अपनी किर्णों को परस्वी पर विखेरते हैं और उससे अमरत वर्सा होती है इसलिए सरत पूर्ण निमा के दिन खीर जरूर बनाई और खीर बनाकर समस्देवी देवताओं को भोग लगाए और खीर को रात में किसी जालीदार क पड़े से ढखके चांद की किर्णों के नीचे रख दें जिसे की चांद की किर्णे आपकी खीर में जाये और वह अम्रत समान हो जाती है उसको खाने से समस्द रोग से छुटकारा मिल जाता है घर में सुक शांती सम्रत भी बढ़ती है समस्द मनों कामनाई पूरी होती है और फ्रेंट्स कार्थिक मार्स भी सी दिन से प्रारंब हो जाता है कार्थिक मार्स में तुलसी पूजन करने का विसेज महतो होता है और फ्रेंट्स स्रीकिष्ण भगवान जी ने भी सरट पूर्णियमा की रातरी से महारास प्रारंब किया था और महारास लेला 6 महा तक चल करें और लड्डू गोपाल जी की सेवा करते हैं ठाकुरजी आपके घर में है तो लड्डू गोपाल जी को 55 स्विश्णान कराएं पीली असफेद कलर की पोशा को पहना ये सुंदर सा शिंगार करें और लड्डू को पाल जी को खीर का भोग लगाएं इस तरह से श्री हरी व कृष्णो मालक्षमी का अश्रिवास सदे हमां सबके ओपर बना रहे राधे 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 कृष्णा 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 जैलड़ गोपाल की जैबाल कोपाल की